दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे मिथुन लव राशिफल जनवरी 2021। नया वर्ष, नया महीना, पहला महीना, कैसे रहेंगे आपके प्रेम संबंध, कैसी रहेगी आपकी लव लाइफ, आइए जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि हमारा यह लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के आधार पर है, वैदिक एस्ट्रोलॉजी के आधार पर है। यहाँ पर आपको जानकारी मिलेगी कि आपके लव लाइफ, आपके रिलेशनशिप, आप सिंगल हैं तो क्या स्थितियां रहेंगी, पार्टनरशिप की क्या स्थितियां रहेंगी, मैरिड लाइफ की क्या स्थितियां रहेंगी, उसके साथ साथ लव मैरिज की क्या स्थितियां रहेंगी, अफेयर इत्यादि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की स्थितियां क्या रहेंगी, इन सभी के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। साथ ही साथ जानेंगे किस राशि का पार्टनर आपको मिलता है तो प्रपोज कर दीजिए, किस राशि के पार्टनर से बच के रहिए, इन सभी के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। अगर आपको मून साइन पता नहीं है तो इसे नाम की राशि के अनुसार भी देख सकते हैं। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आपका लव राशिफल। सबसे पहले बात करेंगे सिंगल जो लोग हैं उनके लिए क्या स्थितियां रहेंगी। आपके राशिपति का गोचर जिस प्रकार से है उससे तो स्थितियां, आप सिंगल हैं तो काफी प्यार उमंग भरने वाली हैं, काफी प्यार और उमंग भरने वाली हैं। कंफ्यूजन तो रहेंगी लेकिन उसके साथ साथ आपको भरपूर प्यार मिलेगा। यहां पर अगर आपको कंफ्यूजन थी, प्रपोज कर दीजिए, जो भी है मान जाएगा। पहले फ्रेंड बना सकता है, हो सकता है कि थोड़ा बहुत वक्त लगे लेकिन हाथ आगे बढ़ाएंगे तो बात बन जाएगी। उससे भी अच्छी बात यह है कि अगर इस बीच में आपको खास करके जनवरी में 4 जनवरी से 28 जनवरी के बीच में उससे ही बार-बार प्यार होगा जिससे आप पहले भी प्यार कर चुके हैं। ब्रेकअप हुआ था, वापसी होने वाली है। उसके साथ-साथ आपको किस राशि का पार्टनर है उसकी वापसी ज्यादा संभावनाएं बनती हैं, वो लास्ट में बताएंगे आपको। अब दोस्तों यहां पर अगर देखा जाए तो आपको इस बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं, बहुत बड़ी बात। यहां पर अगर आपको शक था कि आपका पार्टनर किसी और से भी प्यार करता है, आप, आपको अगर आपका एक्सेप्ट नहीं कर रहा है आपका प्रपोजल, तो आपको ऐसा लगता था कि किसी कोई और है उसके दिल में, तो वो कंफ्यूजन आपकी दूर होगी। आपको ये सच पता चल जाएगा, है तो नहीं है तो। उसके साथ साथ हम बात करते हैं जो लोग रिलेशनशिप में हैं और ऑलरेडी रिलेशनशिप में जो लोग हैं उनके लिए क्या स्थितियां हैं।
उनके लिए स्थितियां खास करके बनती हैं कि रिश्तों में जो खटास थी, जो परेशानियां थीं, उनको कहीं ना कहीं समाधान होता हुआ नजर आएगा, लेकिन उससे भी आपको कहीं ना कहीं संतुष्टि नहीं होगी। जो समस्याएं सॉल्व होंगी, पुरानी बातें ज़्यादा सोचेंगे, नेगेटिव ज़्यादा हो जाएंगे, पुरानी बातें ज़्यादा सोचेंगे, ये लड़ाई क्यों की थी, ब्लॉक क्यों किया था, ऐसा क्यों किया था, वैसा क्यों किया था, दूर क्यों गए थे, कोई और आ गया था। ये जो वजह हैं, ये जो सवाल हैं, ये जो सवाल हैं आपके मन में, यही आपकी प्रॉब्लम है। और यही प्रॉब्लम आपको एक बचपन की जो आदतें होती हैं, आपके बच्चापन जो है ना आपके अंदर, वो बच्चापन ही आपका आपको आपके प्यार से दूर कर देगा। इसलिए खासकर जो 16 जनवरी से 28 जनवरी तक का समय ऐसा रहेगा जिस बीच में आप बच्चेपन में बहुत ज़्यादा बदल जाएंगे, आपका बचपना बहुत ज़्यादा आपके ऊपर होगा। कितनी भी एज है, बचपना तो रहता ही है मिथुन राशि में, और उस बचपने के चलते ऐसी बातें बोल दें, ऐसे सवाल करने लगें, बहुत मतलब जल्दबाजी करने लगें, इस वजह से आपकी प्रॉब्लम हो जाएंगी। पुरानी बातें उखाड़ना, गड़े मर, गड़े मुर्दे उखाड़ना, वो बातें हो जाती हैं, शक करना, ये चीज़ें ज़्यादातर परेशान कर देंगी। आपका पार्टनर क्या चाहता है? आपका पार्टनर आपसे चाहता है कि आप अगर हम वापस आए हैं तो हमें जैसे आप पहले प्यार करते थे वैसे ही करें, सवाल ना करें, क्योंकि उन सवालों का जवाब हमारे पास है ही नहीं। उन सवालों का जवाब देंगे हम तो आप फिर से रूठ जाएंगे, इसलिए वो सवाल का जवाब नहीं देना चाहेंगे। इस बीच में खास करके ये बहुत ज़्यादा स्थितियां ये बनेंगी कि आपके पार्टनर के बीच में अगर कोई तीसरा था तो उसका भेद खुल जाए आपके सामने, लेकिन वो आपकी लाइफ से, आपके पार्टनर की लाइफ से कोसों दूर चली गई होगी, वो चला गया होगा, मतलब वो प्रॉब्लम सॉल्व है। अब यहां पर स्थितियां हम जानते हैं कि मैरिड लाइफ की कैसी रहेंगी। मैरिड लाइफ में डाइवोर्स इत्यादि की स्थिति से उलझे हुए थे, बच जाएंगे। उसके साथ साथ यह भी है कि अगर गलतफहमी बन गई थी, गलतफहमियों ने तो ज़्यादा ही घेरा हुआ है अभी, तो वो गलतफहमी दूर होंगी। और उससे भी बड़ी बात कि आपके लिए जिस प्रकार से आपके पंचमेश जो हैं, पंचमेश जिस प्रकार से फल दे रहे हैं, शुक्र शुक्र आपके पंचमेश और पंचमेश शुक्र का राशि परिवर्तन होगा 4 जनवरी को।
4 जनवरी को राशि परिवर्तन करके इनका ट्रांजिट जो है वो धनु राशि में होगा और धनु राशि में इनका गोचर खास करके स्थितियां आपके लिए दाम्पत्य जीवन में मधुरता लेकर आएगा, सामंजस्य बन जाएगा और दोनों लोगों की किस्मत चमक उठेगी। फैमिली प्लानिंग, घूमने फिरने और बहुत सारी यादों को याद करते हुए बीते दिन भूल जाएंगे और नया सवेरा होगा। और देखा जाएगा कि आप बहुत सारे एक तरह से किसी भी एज में हैं, बहुत हंसी खुशी अपना जीवन बिताएंगे, दाम्पत्य जीवन में खुशियां आ जाएंगी। उससे भी ज़्यादा एक बड़ा बहुत प्यारा आपके लिए एक आपके अंदर उमंग जागेगी जो आपको हर प्रकार की गलतियों को माफ़ करने के लिए कहेगी। अगर पार्टनर से किसी प्रकार की बीते दिनों में गलतियां हुई हैं उसे आप माफ़ कर देंगे। उसके साथ साथ अगर आप समय की मांग ज़्यादा करते हैं तो वो भी आपकी मांग पूरी होगी इस गोचर में, इस पूरे जनवरी के महीने में, खासकर 4 जनवरी से 28 जनवरी के बीच में समय खूब मिलेगा। और क्या कहता है आपके लिए और जो समय खासकर देखा जाए तो 15 जनवरी तक थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत मतभेद की स्थिति रहेगी। अगर आपके पार्टनर चश्मा लगा हुआ है, थोड़ी नज़रों से कमज़ोर हैं, तो स्थितियां ज़्यादा खराब हो सकती हैं 1 जनवरी से लेकर के 16 जनवरी तक, 15 जनवरी तक। अगर चश्मा लगा हुआ है, चश्मे कमज़ोर आंखें थोड़ी बहुत और आंखों में रतौंधी या आंखों में आंसू पानी की शिकायत है, तो ऐसे में प्रॉब्लम हो सकती है थोड़ी बहुत। और अगर हम बात करते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की या लव मैरिज की बात कर लेते हैं पहले। लव मैरिज की अगर बात करते हैं तो लव मैरिज के लिए खास करके समय जो रहेगा वो बेहद मैरिज के लिए बेहद उत्तम समय रहेगा 16-17 जनवरी से लेकर के 26-27 जनवरी तक। ये समय लव मैरिज के लिए बेहद उत्तम है। इसमें बस बात करिए, बात बन जाएगी। अगर बात नहीं बन रही थी, आपके फैमिली वाले, आपके पार्टनर के फैमिली वाले नहीं मान रहे थे या आपका पार्टनर ही नहीं मान रहा था मैरिज के लिए, तो अब वो उमंग उसके अंदर भी जागृत होगी। बस आप तो बस थोड़ा सा बात कीजिए, बात को आगे बढ़ाइए, चुप मत हो जाइए, बात को आगे बढ़ाइए, थोड़ा उसके कानों में डालिए और वो देखिए आपकी कैसी बात मानता है। अब दोस्तों हम यहाँ पर यह भी कहना चाहेंगे, जो लोग एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर इत्यादि बनाते हैं उनके लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा खराब हैं। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की स्थितियां 28 जनवरी के बाद तो और भी खराब हो जाएंगी, क्योंकि 28 जनवरी के बाद में शुक्र अष्टम में आ जाएगा। इस वजह से मैं आपको कहूंगा इस बीच में, इस जनवरी के पूरे महीने में आपको धोखा देने वाले लोग बहुत मिलेंगे। धोखा मतलब क्या, जिससे आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं भी या हैं तब तो चलो एक बार को इग्नोर कर भी देते हैं, स्थितियां ज़्यादा बुरी नहीं होंगी। लेकिन जो लोग नए होना चाहते हैं उनके लिए स्थितियां ये हैं कि आपका पार्टनर आपसे झूठे झूठे वादे कर देगा, जिससे आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, आपके पति पत्नी को छोड़ करके जाना चाहते हैं, उससे दिल लगाना चाहते हैं, वो आपसे झूठे झूठे वादे कर देगा कि देखिए शादी करेंगे, हम अपने डाइवोर्स ले लेंगे अपनी पत्नी से, अपने पति से, आपके साथ रहेंगे। ऐसे झूठे झूठे वादे करके आपसे, अगर मैं कहूं तो ये गलत नहीं होगा कि धन इत्यादि कहीं ना कहीं प्राप्त कर सकता है अथवा फिजिकली यूज कर सकता है। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा दुखदायक होगा क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं और उससे कनेक्ट अच्छी त-, अच्छी तरीके से हो जाएंगे, फिर आपको ये दुखदाई होगा। तो आपके लिए मैंने ये बताया। अब आपको ये ध्यान में रखना है, लिव इन में रहते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर इत्यादि है, इनके लिए सबके लिए जानकारी थी। दोस्तों अब आपको ध्यान में क्या रखना है, अब ये जानकारी मैं दूंगा आपको दो तीन राशियों की। अगर उन राशियों के पार्टनर आपके हैं, उन राशियों के अगर पार्टनर आपके हैं या लिव इन में, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में, रिलेशनशिप में, किसी भी रिलेशन में अगर उन राशियों के हैं तो घबराने की ज़रूरत ही नहीं है, तो घबराने की ज़रूरत ही नहीं है। तब आपके लिए कोई धोखा नहीं होगा, तब आपके लिए स्थितियां नॉर्मल हैं। अगर देखा जाए तो आपकी कुंडली में अगर कोई दोष नहीं है, कुंडली में कोई ऐसा योग नहीं है जिससे कि आपको धोखा मिले, तो निश्चित ही आपको धोखा नहीं मिलेगा। क्या है? पहली राशि तुला राशि, दूसरी राशि धनु राशि, तीसरी राशि कुंभ राशि। इन तीन राशियों के अगर पार्टनर हैं तो प्यार भरपूर मिलेगा, आनंद रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, मौज मस्ती बहुत बढ़िया से आपका जनवरी का महीना जाएगा। अब अगर हम बात करते हैं जो राशि धोखा दे सकती है वो कौन सी है। धोखा देने वाली राशि ये बहुत लोगों का बुरा लगेगा क्योंकि इस राशि के पार्टनर अधिकतर लोगों के होंगे, लेकिन मेरी तो आदत है सच बोलने की, तो वो सच तो बोलना पड़ेगा। और धोखा देने की या खराब स्थितियां जिस राशि के साथ में हैं वो राशि है मकर राशि। अगर मकर राशि का पार्टनर है तो धोखाधड़ी या बहुत ज़्यादा स्थितियां खराब हो सकती हैं। ये सच बिल्कुल याद रखना। दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही साथ Love Tips with Atul ji channel जो है वो लव टॉपिक के लिए है, इसलिए अगर आपको लव राशिफल देखना है, लव रिलेशनशिप के बारे में जानना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। दोस्तों इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर जरूर फॉलो कर लें क्योंकि वहाँ पर लाइव आना जल्दी ही प्रारंभ करने वाले हैं और वहाँ पर आपकी चर्चा हमारे साथ में डायरेक्ट होगी। तो दोस्तों इंस्टाग्राम के और फेसबुक पेज के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।